तो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है हमारे YouTube channel coin old is gold में। तो दोस्तों, अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वो बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दे ताकि आने वाली वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिले। और दोस्तों, वीडियो को शेयर जरूर करना। शेयर करने के लिए मैं इसलिए कहता हूँ, जो कॉइन मैं आपको अपनी वीडियो में दिखाता हूँ वो कॉइन आपके पास है तो बहुत अच्छी बात है, आपके पास नहीं तो क्या पता आपके यार दोस्तों के पास हो, आपके रिश्तेदारों के पास हो। इसलिए ये वीडियो उनको भी शेयर कीजिए, उनको भी पता लगना चाहिए कि कौन सा कॉइन क्या वैल्यू रखता है। उन लोगों के पास भी पुराने कॉइन बहुत सारे होते होंगे, लेकिन उनको ये नहीं पता होगा कि कौन सा रेयर है, कौन सा स्केयर है। तो उन लोगों को भी ये वीडियो जरूर शेयर करिए कि उनको भी पता लगना चाहिए कि कौन कौन से कॉइन क्या क्या वैल्यू उनको दे सकते हैं। और दोस्तों, आपको और कोई अधिक जानकारी चाहिए अपने कॉइन से रिलेटेड, अपने नोट से रिलेटेड, चाहे तो वो दुनिया की कोई भी करेंसी हो, आपको उसके बारे में कुछ भी मुझसे पूछना है तो आप मेरे चैनल की मेंबरशिप ले सकते हैं। चैनल की मेंबरशिप दो सौ निन्यानवे रुपये की है एक महीने की, जिसमें मैं आपको 30 से 35 कॉइन के बारे में बताऊंगा, चाहे वो वर्ल्ड की कोई भी करेंसी हो। ये 50 पैसे के Commemorative Coin आप में से बहुत सारे लोगों के पास होंगे, लेकिन आपको पता नहीं होगा कि कौन सा रेयर है, कौन सा स्केयर है और कौन सा कॉमन है। तो आज की वीडियो आपको पूरी एंड तक देखना बहुत ज़्यादा जरूरी है, तभी आपको पता लगेगा मैं कौन से कॉइन की क्या वैल्यू बता रहा हूँ, चाहे कौन से मिंट का है, कौन से ईयर का वो कॉइन है। तो दो, दोस्तों इसलिए वीडियो पूरा एंड तक देखना। आप में से कई लोग आधी वीडियो देखते हैं और मेरे पास कॉइन भेज देते हैं, लेकिन वो कॉइन वो नहीं होता जो मैंने आपको वीडियो में दिखाया होता है, या उसका मिंट अलग होता है, या तो उसका ईयर अलग होता है। तो दोस्तों वीडियो पूरा एंड तक देखना। तो बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे 50 पैसे के इस सिक्के के बारे में जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। ये है Jawaharlal Nehru का 50 पैसे, इंग्लिश लेजेंड है। ये आप देख लीजिए, यहाँ पे अंग्रेजी में लिखा हुआ है, इसे इंग्लिश लेजेंड कहते हैं। ये बनाया गया था 1964 में। मेटल निकल है इसका, वेट इसका 5 ग्राम है, साइज 24 एम एम है, शेप इसकी सर्कल है। ये दो मिनटों से बनाया गया था, बॉम्बे और कलकत्ता। दोस्तों मैं सिर्फ और सिर्फ स्केयर और रेयर कैटेगरी के 50 पैसे के बारे में बताऊंगा, Commemorative 50 पैसे के बारे में। ये बनाया गया था बॉम्बे और कलकत्ता, दोनों ही मिंट के इसमें स्केयर की कैटेगरी में आते हैं। कीमत में लेकिन फर्क है, मैं आपको दोनों मिनटों की कीमतें बता देता हूँ। बॉम्बे के इसमें आपको मिल जाएंगे यूएनसी कंडीशन में सौ रुपये और कलकत्ता के आपको मिल जाएंगे ढाई सौ रुपये एक कॉइन के। Jawaharlal Nehru English legend. तो दोस्तों आप देख लेना अच्छे से, मैं इंग्लिश लेजेंड वाले Jawaharlal Nehru के कॉइन की बात कर रहा हूँ। एक इसमें हिंदी लेजेंड भी आता है, हिंदी लेजेंड की मैं बात नहीं कर रहा क्योंकि वो है कॉमन की कैटेगरी का। इंग्लिश लेजेंड जो है वो है स्केयर की कैटेगरी का। फर्क इसमें यही है, उसमें जो हिंदी लेजेंड है उसमें हिंदी में लिखा हुआ है Jawaharlal Nehru और इंग्लिश वाले में इंग्लिश में लिखा हुआ है, यहाँ पर आप देख लीजिए। अब बात करते हैं अगले कॉइन की। ये जो आप अपनी स्क्रीन पर सिक्का देख रहे हैं ये है National Integration का 1982 का ये सिक्का है, ये आप अच्छे से देख लीजिए।
मेटल इसका Copper-Nickel है, वेट पाँच ग्राम है, साइज चौबीस एम एम है, शेप इसकी गोल है। ये सिक्का आप देख रहे हैं अपनी स्क्रीन पर। ये भी दोस्तों दो मिनटों से बनाए गए थे, बॉम्बे और कोलकाता। इसमें जो है बॉम्बे मिंट है वो कॉमन की कैटेगरी का है, वो आपको कलेक्ट अपने पास नहीं रखना, ना वो सिक्का बिकेगा। लेकिन इसमें अगर बात करें हम कलकत्ता मिंट के सिक्के की, National Integration का 50 पैसे कलकत्ता मिंट, तो दोस्तों वो आता है रेयर की कैटेगरी में। अब इसकी मैं आपको कीमत बताता हूँ, फाइन टू यूएनसी इसकी कीमत बताऊंगा, क्योंकि ये महंगा सिक्का है तो इसकी फाइन कंडीशन में भी इसके आपको मिल जाएंगे कम से कम नहीं तो हजार रुपये। फाइन कंडीशन में इसके आपको हजार रुपये मिल सकते हैं। और वेरी फाइन कंडीशन में आपको मिल जाएंगे तेरह सौ रुपये से लेकर पंद्रह सौ रुपये। एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में आपको मिल जाएंगे इसके दो हजार रुपये। और यूएनसी कंडीशन में इसके आपको मिल जाएंगे पच्चीस सौ से लेकर तीन हजार रुपये। आप देख लीजिए, मैं कलकत्ता मिंट के सिक्के की बात कर रहा हूं, मैं बॉम्बे मिंट के सिक्के की बात नहीं कर रहा, क्योंकि आप में से बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। वो आप सिर्फ फोटो देखते हैं कॉइन की कि कॉइन सेम है, लेकिन आप ये नहीं देखते कि उसमें मिंट मार्क भी होता है। कलकत्ता मिंट का कोई मार्क नहीं होता और बॉम्बे में डायमंड मिंट मार्क होता है। तो ये आप अच्छे से समझ लीजिए, मैं कलकत्ता मिंट के सिक्के की बात कर रहा हूँ। बॉम्बे मिंट के आपको कुछ भी नहीं मिलेंगे, वो कॉमन की कैटेगरी का होता है। अब बात करते हैं अगले सिक्के की। ये आप अपनी स्क्रीन पर सिक्का देख रहे हैं, ये है golden jubilee Reserve Bank of India. ये 50 पैसे का सिक्का बनाया गया था उन्नीस सौ पिचासी में। मेटल Copper-Nickel है, वेट पाँच ग्राम है, साइज चौबीस एम एम है, शेप इसकी गोल है। ये तीन मिनटों से बनाया गया था दोस्तों, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद। इसमें बॉम्बे और हैदराबाद ये दोनों मिंट तो दोस्तों कॉमन की कैटेगरी में है, जिसकी आपको कोई वैल्यू नहीं मिलेगी। लेकिन कलकत्ता मिंट इसमें आती है स्केयर की कैटेगरी में, जिसके आपको अच्छी वैल्यू मिल जाएगी। वेरी फाइन कंडीशन में आपको तीन सौ रुपये मिल जाएंगे, एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में आपको चार सौ रुपये मिल जाएंगे और यूएनसी कंडीशन में आपको सात सौ रुपये से लेकर आठ सौ रुपये मिल जाएंगे। ये कॉइन आप अच्छे से देख लीजिए, golden jubilee of Reserve Bank of India है। ये आप सिक्का देख लीजिए। अब बात करते हैं हम अगले कॉइन की। ये है इंदिरा गांधी का सिक्का, पचास पैसे का ये इंदिरा गांधी का सिक्का है। ये बनाया गया था उन्नीस सौ पिचासी में। मेटल इसका Copper-Nickel है, वेट पाँच ग्राम है, साइज चौबीस एम एम है, शेप इसकी गोल है। ये तीन मिनटों से बनाए गए थे, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद। इसमें बॉम्बे और कोलकाता कॉमन है। दोस्तों जो भी मैं आपको बता रहा हूँ वो चाहे तो आप एक जगह लिख लीजिए या तो वीडियो को दोबारा देख लेना अगर आपको समझना है। अगर इस सिक्के की हम कीमत की बात करें, यूएनसी कंडीशन में इसके आपको मिल जाएंगे सौ रुपये से लेकर एक सौ बीस रुपये, हैदराबाद मिंट के, इंदिरा गांधी के सिक्के के।
अब बात करते हैं हम अगले कॉइन की। ये है फिशरिश, ये आप देख लीजिए। ये कॉइन दोस्तों है तो कॉमन की कैटेगरी में। पहले मैं आपको इसकी बेसिक जानकारी दे देता हूँ, फिर मैं आपको बताऊंगा कि ये कॉमन की कैटेगरी में भी रह के महंगा कॉइन है। ये बनाया गया था 1986 में। मेटल Copper-Nickel है, वेट 5 ग्राम है, साइज 24 एम एम है, शेप इसकी गोल है। तो ये 3 मिनटों से बनाया गया था, बॉम्बे, कलकत्ता और हैदराबाद। बॉम्बे कलकत्ता तो कॉमन की कैटेगरी में है और हैदराबाद भी कॉमन की कैटेगरी में है, लेकिन आपको हैदराबाद मिंट की वैल्यू काफी अच्छी खासी मिल जाएगी। यूएनसी कंडीशन में ये सिक्का आपको 200 से 300 रुपए दे देगा। यूएनसी कंडीशन में ये सिक्का आपको इतने दे सकता है। कॉमन की कैटेगरी का सिक्का है। अब बात करते हैं हम अगले सिक्के की। ये आप देख लीजिए, ये है 50 इयर्स ऑफ इंडिपेंडेंस। ये बनाया गया था उन्नीस सौ सत्तानवे में। मेटल इसका स्टेनलेस स्टील है, वेट इसका अप्रोक्स 4 ग्राम है, साइज इसका 22 एम एम है, शेप इसकी गोल है। ये 4 मिनटों से बनाया गया था, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद और नोएडा। इसमें बॉम्बे और जो नोएडा है वो है कॉमन की कैटेगरी में। कलकत्ता, हैदराबाद एक आता है रेयर की कैटेगरी में और एक आता है स्केयर की कैटेगरी में। तो पहले मैं आपको बता देता हूँ हैदराबाद मिंट के सिक्के की वैल्यू। हैदराबाद मिंट इसमें स्केयर की कैटेगरी का सिक्का है। अगर उसकी हम कीमत की बात करें तो यूएनसी कंडीशन में आपको ढाई सौ रुपये से लेकर तीन सौ रुपये मिल सकते हैं। कलकत्ता मिंट के आपको मिल जाएंगे जो कि है रेयर की कैटेगरी में, इसके आपको मिल जाएंगे पाँच सौ रुपये से लेकर साढ़े पाँच सौ रुपये एक सिक्के के। अभी इसकी इतनी कीमत चल रही है पाँच सौ से साढ़े पाँच सौ, लेकिन इसकी वैल्यू और ज़्यादा बढ़ेगी क्योंकि अब जो बुक आएगी उसमें इसकी कीमत और ज़्यादा बढ़ जाएगी। अगर आपके पास ये सारे सिक्के हैं तो अपनी कलेक्शन में ऐड करें जो मैंने आज आपको बताए हैं। अभी इन सिक्कों को बेचने की जल्दी बिल्कुल मत करना, क्योंकि अभी आप समझ ही सकते हैं क्योंकि इसकी इतनी वैल्यू नहीं चल रही, क्योंकि काफ़ी लोगों के पास ये सिक्के होते हैं। मैंने ये वीडियो उन्हीं लोगों के लिए बनाई है कि जो लोग मेंबरशिप नहीं ले पाते उनको मैं स्केयर और कॉमन कैटेगरी के सिक्कों के बारे में इंफॉर्मेशन वीडियो में ही दे दूंगा, क्योंकि मुझे पता है कई लोग मेंबरशिप नहीं ले पाते, तो इसलिए मैंने ये वीडियो खासकर उन्हीं के लिए ही बनाई है।
दोस्तों वीडियो अच्छी लगी लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं आपके लिए रोज़ ऐसी नॉलेजेबल और इंटरेस्टिंग वीडियो लाता रहता हूं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।